अभ्या जंगा भाई दुरूके दुरूके अरे एक ड़ाराम से वाली उन्हीं तो इस बहाराम से पहले तो हमें जाने दीए बपी के पास गुछ गोलना चाहेंगे चया बोलूँ इसनए छोटका छोटा बस्चा बपी को हमने देखा है तबला बजाते हुए कलकट्रे में उनके डाड़ी जवापरिष दादा और ममी थी बाशुर्दी थी उनके साथ बच्पन में छोटा जब था वह हम नीचे डाय से प्रोग्राम देखते थे तबला बजा दा दा बपी छोटा बपी और उसके बाद 19 साल के उमर में मुंबई आया अपने दम पे उसने अपना जो कामिया भी उसने खेन ली मुंबई में और अपनी एक जगह बना है एड़ी डिस्को डांसर डिस्को म्यूजिक में वो एक अलग मुकान बना है और बपी लही इतना कम उमर में एक के बाद एक हिट फिल्म दिया इंडर्स्ट्री में एड़ी म् अलग एक पैचान बना है वो जो डिस्को और ये जो पॉप सॉंग और ये रॉक ये जो एक ट्रेंज लेकर आया है उस ताइम में दुनिया भर में उसने धमाल मचा लिया तो हम बहुत गर वनुबब करते थे इतना छोटा बच्चा इतना म्यूजिक में इतनी मतलब कामिया अभी दिखाया अपनी जगा बना जिए और बहुत हमें उससे उमीद थी लेकिन कुछ दिनों से हम सुन रहे थी कि बपीज नॉट वेल चलनी पा रहा था और मैं हमेशा हम खबर ले रहे हम हमारे दुरिका पूजा में चित्रानी उनकी वाईब आई थी हमने माता जी कर चर लुट लुट फो जाएगा लेकिन हो नहीं पाया और पता नहीं साल क्या हो रहा है एक के बाद एक द्रतनी उजी हमें मिल रहा है जटा जी का हुआ सरसरी पुजा के दिन जै बसन पंचमी का दिन और विसर जिन का दिन लाता जी चली गई हॉस्पिटल दे कल रात को हमारा बंगाल का बहुत बड़ी सिंगा संध्या मुखर जी कल उनका हॉस्पिटल में देहन तो गया और आज सुभे हमें नूस मिला कि बपी नहीं है हमें बहुत उमीद थी कि बपी अटलिस चलानी जाएगा रहेगा भूगत सकता है फ्रीटमेंट होगा चलेगा कुछ दिन पहल ना शाफी ने एक्टम से चला गया खुछ समझ मेलिया है मैं कुछ बोल नहीं सकते क्योंकि इनके फैमिली के साथ हमारा एक पारिवर एक संपर चेता है बहुत बश्यूंद जहां भी क्या शांती मेलें इस हैं जिए पंगाली होगता है दो ना पाटी मागे शाला